जानी आपके मोबाइल में इन बिल्ट यानि की इन स्क्रीन फिंगर्प्रिंट सेंसर कैसे काम करता है आजकल के दौर में सुरक्ष का महत्व जितना वासिविक दुनिया में बढ़ गया है उतना ही डिजिटल दुनिया में भी बढ़ गया है हम स्मार्टफोन लेते हैं तो सबसे पहले उसकी सुरक्ष का इंदिजाम देखते हैं जैसे कि फिंगर्प्रिंट, फेस अनलॉक, रेडिना अनलॉक आदी अगर हम बात करें फिंगर्प्रिंट की तो इसके तीन प्रकार होते हैं पहला ऑप्टिकल, दूसरा कैपसिटिव और तीसरा अल्टरसॉनिक बदलते वक्त में जहां फिंगर्प्रिंट मोबाइल पर पहले सामने की तरफ आया करता था यह फिर मोबाइल के पीछे की तरफ आने लगा लेकिन अब नई तक्नीक का इस्तेमाल करते हुए यह आपके स्क्रीन के अंदर छुपके बैठ सकता है कई मोबाइल अब इसी तक्नीक का इस्तेमाल करने लगे हैं और यह बाजार में भी उपलब्ध है स्क्रीन के अंदर का फिंगर्प्रिंट आखिर काम कैसे करता है परावति प्रकाश के आधार पर आपके फिंगर फ्रिंट की छवी को कैप्चर का काम करता है। इन डिस्प्रे अंट्रसॉनिक सेंसर स्क्रीन की सतेय के माध्यम से अल्ट्रसॉनिक तरंगों को प्रोजेक्ट करने का काम करते हैं। क्योंकि ultrasonic तरंगे ठोस समगरी से एक तरह से यात्रव कर सकती है जो प्रकाश नहीं कर सकता बादार में आज कई अलग-अलग इन डिस्प्ले सेंसर हैं जिन में से कुछ optical है और जिन में से कुछ ultrasonic है